तो जैसे ही दोस्तों ये कैंडल आकर stop loss लाइन में टच करेगा तो ऑटोमेटिक हमारा ऑप्शन सेल हो जाएगा। देख सकते हैं stop loss trail करने के बाद भी प्रॉफिट दिख रहा है और थोड़ा सा आगे stop loss को ले जाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर आ चुका है stop loss. Hello guys, how are you, welcome to our channel. इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कैसे आप धन एप्लीकेशन में stop loss लगा सकते हो या फिर कह लो stop loss को ट्रेल कर सकते हो। बिगिनर लोगों के लिए दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको अभी लाइव दिखाऊंगा कि भाई किस तरीके से मैंने stop loss को ट्रेल किया, कहाँ पर किस तरीके से मैंने प्राइस को मॉडिफाई किया, फिर कैसे हमारा जो stop loss लाइव मार्केट में हिट हुआ। तो सब कुछ दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूँ, तो वीडियो को आप एंड तक देखो। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम धन एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। Then यहाँ पर ऑर्डर वाला सेक्शन में जाएंगे। यहाँ पे आने के दोस्तों देख सकते हैं हमारा अभी कोई भी पोजीशन नहीं है। ऑर्डर्स में भी देख लीजिए, इसमें कोई भी पेंडिंग ऑर्डर नहीं है। तो चलिए यहाँ पर होम में जाके सबसे पहले तो दोस्तों हम एक पोजीशन बना लेते हैं। आप चाहो तो स्टॉक्स में बना सकते हो या फिर दोस्तों आप ऑप्शन वगैरह बाई कर सकते हो। तो ज़्यादातर लोग ऑप्शन वगैरह यहाँ पर ट्रेडिंग करते हैं, इसीलिए दोस्तों निफ्टी फिफ्टी का हम ओपन करेंगे। यहाँ से दोस्तों ऑप्शन चेन में जाके कोई एक ऑप्शन को दोस्तों अभी मैं बाई कर लेता हूँ। तो ये नीचे वाला एक सौ के आसपास इसका प्राइस दिख रहा है, इसको दोस्तों मैं बाई कर लेता हूँ। तो यहाँ पर बाइंग वाला पेज ओपन हो चुका है। नीचे आपको इंस्टेंट बाई देने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर देना। ये दोस्तों हमारा बाई हो चुका है, जो कि देख सकते हैं एक सौ पंद्रह रुपये थर्टी फाइव पैसा। पोजीशन में जाएंगे तो हमारा पोजीशन दोस्तों कुछ प्रॉफिट दिख रहा है, देख सकते हैं। तो चलिए इसमें दोस्तों अभी हम stop loss लगाएंगे। उसके लिए दोस्तों सिंपली अभी आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के दोस्तों आपके सामने ऐड stop loss आ जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करना। क्लिक करते ही दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर अभी आपके सामने लिमिट प्राइस, ट्रिगर प्राइस दो ऑप्शन आ चुके हैं। तो इनमें दोस्तों अभी आपको stop loss लगाना है। तो सबसे पहले तो दोस्तों इनका आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए। तो यहाँ पर सब कुछ हम रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आप वो प्राइस को डालिए जिस प्राइस पर यहाँ पर आप stop loss लगाना चाहते हो। यानी दोस्तों यहाँ पर हम हमारे जो बाइंग प्राइस का minus ten point stop loss लगाएंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ पर दस पॉइंट या पंद्रह पॉइंट जो कुछ भी लगाना चाहते हो लगा सकते हो। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो बाइंग प्राइस था वो दोस्तों एक सौ पंद्रह रुपये थर्टी फाइव पैसे। तो इसमें से दोस्तों माइनस टेन पॉइंट कराएंगे तो कुछ एक सौ पाँच हो जाता है। तो वही एक सौ पाँच को दोस्तों यहाँ पर लिमिट प्राइस में आप डाल देना। उसका दोस्तों ट्रिगर प्राइस में जाके सेम एक सौ पाँच को डाल दीजिए। Then यहाँ पर दोस्तों अभी आप पॉइंट लगा के कुछ जीरो पॉइंट फाइव या टेन कर दीजिए। फिर यहाँ पे दोस्तों इसको सेल कर देना। सेल जैसे ही करोगे यहाँ पर ऑर्डर में जाके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं भाई ट्रिगर पेंडिंग। तो ये अभी पेंडिंग है। जैसे ही दोस्तों इसी प्राइस में आएगा तो ऑटोमेटिक दोस्तों हमारा stop loss हिट हो जाएगा। यहाँ पर अभी इसका चार्ट को ओपन करके मैं आपको लाइव दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पर इसका चार्ट में जाएंगे।
तो ये हमारा अभी ओपन हो रहा है ऑप्शन का चार्ट। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इसका चार्ट ओपन हो चुका है। नीचे दोस्तों ये रेड लाइन हमारा stop loss है, ये दोस्तों हमारा बाइंग प्राइस है। देन यहाँ पे दोस्तों हमारा कैंडल चल रहा है। तो जैसे ही दोस्तों ये कैंडल आके नीचे यहाँ पर हमारा जो रेड लाइन में टच करेगा तो तुरंत ही दोस्तों ये ऑप्शन हमारा ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। बाकी ये ट्रेड को तो दोस्तों हमने रैंडमली बाई किया, लेकिन फिर भी यहाँ पर हमें प्रॉफिट हो रहा है, जो कि भाई अच्छी बात है। चलिए बैक जाके थोड़ा सा हम stop loss को ट्रेल करते हैं ताकि मैं आपको लाइव दिखा सकूं कि भाई किस तरीके से यहाँ पर stop loss हिट होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जाएंगे ऑर्डर वाला सेक्शन में। देन यहाँ पे दोस्तों इसका ऊपर क्लिक करके मॉडिफाई में जाके इसको दोस्तों हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। जैसे कि दोस्तों 105 है तो इसका हम 110 कर देते हैं। अब यहाँ पे हमारा जो stop loss हिट होने का चांस बढ़ जाता है क्योंकि भाई उस प्राइस के आसपास ये जा चुका है। तो चलिए यहाँ पर फिर से मैं जाके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं अभी तो भाई यहाँ पर हमारा तीन सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। तो शायद फिर से हमें लगता है कि भाई stop loss अभी हिट नहीं होगा क्योंकि इतना ज़्यादा प्रॉफिट दिख रहा है। तो इसी प्राइस के करीब इसको लेकर आना होगा। तो फिर से दोस्तों यहाँ पर हम क्लिक करके मॉडिफाई में चलते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम थोड़ा सा इसको इंक्रीज करेंगे, यानी इसको आप कह सकते हो stop loss का अभी ट्रेल कर रहे हैं। तो इसी तरीके से ये stop loss का भी ट्रेल किया जाता है। तो हम इसको कुछ 120 या फिर दोस्तों इसका हम 122 कर देते हैं क्योंकि अभी इसका जो प्राइस चल रहा है 126 के आसपास। देन इसको दोस्तों हम सेल करेंगे। सेल करने का दोस्तों अब फिर से मैं आपको इसका जो चार्ट में जाके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं इसका चार्ट ओपन हो चुका है, प्राइस काफ़ी ऊपर जा चुका है एंड हमारा जो stop loss दोस्तों यहाँ पर है। तो जैसे ही दोस्तों अभी नीचे आएगा, अभी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं कुछ सेकंड। दोस्तों कुछ टाइम बाद आप देख सकते हैं हमारा जो ये ऑप्शन का प्राइस और भी ऊपर जा चुका है। इसीलिए दोस्तों और थोड़ा सा हम ये जो दूसरा फोन से stop loss को ट्रेल करेंगे। इसमें दोस्तों वही सेम अकाउंट लॉगिन है। तो यहाँ पर हम 122 की जगह कुछ हम 125 के आसपास कर देते हैं। तो हम यहाँ पर 128 कर देते हैं। नीचे भी दोस्तों 128 डाल के कुछ 0.5 कर देंगे। ओके, तो ठीक है, यहाँ पर हमारा stop loss और थोड़ा सा ट्रेल हो चुका है, देख सकते हैं, और थोड़ा सा ऊपर जा चुका है। अब दोस्तों 99% चांस है कि यहाँ पर हमारा stop loss हिट होगा। तो चलिए देखते हैं। देख सकते हैं भाई और भी ऊपर जा रहा है प्राइस इसका, एक सौ मतलब 133 के आसपास जा चुका है। तो शायद और थोड़ा सा इसको ट्रेल करना पड़ेगा। आप भी दोस्तों आप लाइव मार्केट में इस तरीके से stop loss को ट्रेल कर सकते हो। तो यहाँ पर और थोड़ा सा ऊपर लेके जाते हैं, हमने कुछ 130 के आसपास इसको लेके जा चुके हैं। अब यहाँ पे दोस्तों 100% चांस है कि हमारा stop loss हिट होगा, जो कि भाई देख सकते हैं फाइनल यहाँ पे हिट हो चुका है, मैसेज भी नीचे आ चुका है। तो अब चलिए यहाँ पर बैक जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ हमें यहाँ पे 367 के आसपास हमें प्रॉफिट देखने को मिली है। बाकी इसी तरीके से दोस्तों हमारा stop loss हिट हुआ, जो कि भाई 130 में, मतलब 15 पॉइंट के आसपास हमें प्रॉफिट देखने को मिला। बाकी इस तरीके से दोस्तों आप stop loss को लगा सकते हो एंड आपको प्रॉफिट अगर दिख रहा है तो धीरे धीरे करके आप दो चार पॉइंट करके stop loss को ट्रेल कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छे तरीके से दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश की है एंड आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि भाई किस तरीके से मैंने stop loss को ट्रेल किया, कहाँ पर stop loss लगाया। तो अब भी दोस्तों इस तरीके से आप stop loss को ट्रेल करके प्रॉफिट वगैरह यहाँ पे बुक कर सकते हो, बहुत ही बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा, पसंद आया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।